Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो आज है 27 जनवरी और आज के इस सेशन में 27 जनवरी से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। कौन सा देश मंगल ग्रह के अभियानों के लिए परमाणु इंजन का सफल परीक्षण करेगा? भारत, अमेरिका, रसिया या फिर जापान? इस सवाल का जो आंसर है वो आप सभी को मिलेगा क्लास के लास्ट में। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर हुआ है? तो फ्रेंड्स, इसका जो उद्घाटन है वो चंडीगढ़ में किया गया है। तो याद रखेंगे ये उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना है जिसका उद्घाटन किसने किया है? तो जो वर्तमान में चंडीगढ़ के प्रशासक हैं जिनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित, इन्हीं के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। साथ ही में बनवारी लाल पुरोहित ने धनास झील के ऊपर भी एक परियोजना का उद्घाटन किया है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि जो धनास झील है ये कहाँ पर है, तो याद रखेंगे ये चंडीगढ़ में आती है। आगे डिस्कस कर लेते हैं लेटेस्ट करंट अफेयर, जैसे कि Gas Authority of India Limited ने कहाँ पर प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की अपनी पहली परियोजना शुरू की है? मध्य प्रदेश में। कौन सा देश दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the jet launch करेगा? संयुक्त अरब अमीरात। कौन सा शहर क्लाइमेट एक्शन प्लांट प्राप्त करने वाला पहला शहर बना है? नासिक। दुनिया का पहला हाइड्रोजन फ्यूल से चलने वाला एयरक्राफ्ट इंजन का जो सफल परीक्षण है ये किसने किया है? स्कॉटलैंड ने। टाटा पावर ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी पानी पर तैरती हुई सोलर पावर परियोजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत केरल में की गई। भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का जो अनावरण है ये कहाँ पर हुआ था? गांधीनगर, गुजरात में। उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया गया? तो कठुआ। कठुआ कहाँ पर आता है वर्तमान में? तो ये जम्मू कश्मीर में आता है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
अगला सवाल है कि न्यूजीलैंड के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो फ्रेंड्स, न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं क्रिस हिपकिंस। याद रखेंगे कहाँ के बने हैं, तो ये बने हैं न्यूजीलैंड के। ऑस्ट्रेलिया के जस्ट बगल से आप सभी देखेंगे एक छोटा सा देश जो कि है न्यूजीलैंड, और यहीं के ये प्रधानमंत्री बने हैं इकतालीसवें। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो जैसिंडा का इन्होंने स्थान लिया है। आप सभी को ज्ञात होगा, क्लास में डिस्कस किया गया था कि जो न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री थी जैसिंडा, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। वहीं बात की जाए दो नामों की, जैसे कि सना मरीन, तो सना मरीन आप सभी याद रखेंगे ये वर्तमान में डेनमार्क की पीएम है। जॉर्जिया मेलोनी ये हाल ही में इटली की नई पीएम बनी है, यानी कि नई प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। पिक में आप सभी न्यूजीलैंड के पीएम को देख सकते हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं न्यूजीलैंड के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो जैसा कि अभी हम मैप में डिस्कस ही कर चुके हैं कि न्यूजीलैंड कहाँ पर है, इसकी लोकेशन महत्वपूर्ण है। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है। न्यूजीलैंड की मुद्रा को न्यूजीलैंड डॉलर कहते हैं। न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा शहर है ऑकलैंड। प्रधानमंत्री याद रखेंगे क्रिस बन गए हैं। न्यूजीलैंड के वासियों को क्या कहा जाता है? तो कीवी कहते हैं फ्रेंड्स। कीवी यहाँ पर एक ऐसा पक्षी है जो कि उड़ नहीं सकता। दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी जो कि उड़ नहीं सकता उसे हम कहते हैं कीवी। आगे डिस्कस करेंगे उत्तरी न्यूजीलैंड को दक्षिणी न्यूजीलैंड से कौन सी जल संधि अलग करती है? कुक। न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ताउपे झील। ओराकी और माउंट कुक जो पर्वत हैं ये कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे? तो न्यूजीलैंड में। अब आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि जो डाउन्स घास के मैदान हैं, डाउन्स घास भूमि, ये किस देश में स्थित है? इसका आंसर आप सभी को देना है कमेंट्स बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फीडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की जो मेज़बानी है ये कौन करने वाला है? तो फ्रेंड्स इसकी मेज़बानी सौंपी गई है कजाकिस्तान को, यानी कि 2023 में जो फीडे वर्ल्ड चैंपियनशिप होगी ये होगी कजाकिस्तान में। अब हमारे लिए कजाकिस्तान की लोकेशन महत्वपूर्ण हो जाती है। तो सबसे पहले आप याद रखेंगे कि ये जो इवेंट है ये अप्रैल मई 2023 के दौरान कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजित किया जाएगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं इंटरनेशनल चेस फेडरेशन यानी कि फीडे के बारे में। विश्व शतरंज संघ की जो स्थापना है वो 20 जुलाई 1924 पेरिस फ्रांस में हुई थी। विश्व शतरंज संघ का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में आता है और विश्व शतरंज महासंघ के सीईओ है जेफरी डी पॉर्क।
वर्तमान में इनके उपाध्यक्ष हैं विश्वनाथ आनंद। और अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाते हैं? तो 20 जुलाई को मनाया जाता है। आगे डिस्कस करेंगे कजाकिस्तान के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कजाकिस्तान सुर्खियों में रहा था क्योंकि काजिन 22 ये जो युद्ध अभ्यास है भारत ये किस देश के साथ करता है? कजाकिस्तान के साथ। और इसका जो छठा संस्करण है 15 से 28 दिसंबर 2022 तक ये उमरोई में आयोजित किया गया था। पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि उमरोई किस राज्य में है, तो याद रखेंगे ये मेघालय में है। कासिम जोमाटा टोकायब किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं? तो इन्होंने हाल ही में कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट के रूप में शपथ ली है। मैप में आप सभी कजाकिस्तान की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स। इस देश की लोकेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की अब फिर से राजधानी बन गई है अस्ताना और 2022 में इसकी राजधानी चेंज की गई है, तो हो सकता है आगामी परीक्षा में आपसे पूछ ली जाए। साथ ही में कजाकिस्तान से आप यहाँ पर देखेंगे कैस्पियन सी, कैस्पियन सी की जो सीमा है वो कजाकिस्तान से लगती है, ये बात आप सभी को याद रखनी है। कजाकिस्तान सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था, जो सोवियत संघ के विघटन के बाद 16 दिसंबर 1991 को स्वतंत्र हो गया था। सोवियत संघ यानी कि वर्तमान का रसिया। यह मध्य एशिया में स्थित है और यह मध्य एशिया का सबसे बड़ा देश और दुनिया का नौवां सबसे बड़ा देश है। राजधानी अस्ताना है और यहाँ की मुद्रा को तेंगे कहते हैं। अगला सवाल है कि आधुनिक सिंचाई प्रणाली वाली नारायणपुर लेफ्ट बैंक नहर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो फ्रेंड्स इसका जो उद्घाटन है वो किया गया है कहाँ पर? कर्नाटक में। उद्घाटन किसने किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। याद रखेंगे आप सभी कहाँ पर? कर्नाटक में। आगे डिस्कस कर लेते हैं उद्घाटन से संबंधित लेटेस्ट करंट अफेयर। किस मंत्रालय द्वारा जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में डॉपलर वेदर रडार प्रणाली का उद्घाटन किया गया? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मार्चिंग पोलो कॉम्प्लेक्स में एक पोलो खिलाड़ी की कितने फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? 120 फीट। प्रधानमंत्री मोदी ने जलभूषण भवन और क्रांतिकारियों की गैलरी का उद्घाटन हाल ही में कहाँ पर किया? मुंबई, महाराष्ट्र। किस देश के दक्षिणी भाग में एक नए नेचुरल गैस भंडार की खोज की गई है? तो फ्रेंड्स ये खोज हाल ही में की गई है और कहाँ पर? तो बांग्लादेश में हुई है। याद रखेंगे आप सभी, बांग्लादेश में इसकी खोज की गई है और बांग्लादेश में कहाँ पर एक जिला आता है, भोला जिला, जहाँ पर गैस भंडार मिले हैं। डिस्कस कर लेते हैं बांग्लादेश के बारे में महत्वपूर्ण पॉइंट। तो सबसे पहला पॉइंट याद रखेंगे कि भारत फ्रेंडशिप पाइपलाइन के माध्यम से बांग्लादेश को डीजल की आपूर्ति शुरू करने जा रहा है। कौन सी पाइपलाइन? फ्रेंडशिप पाइपलाइन के तहत किस देश को भारत आपूर्ति करेगा? तो याद रखना है बांग्लादेश को।
मैप में आप सभी बांग्लादेश की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो भारत के किन राज्यों से लगती है? वेस्ट बंगाल से लगती है। इसके बाद याद रखेंगे आप सभी असम के साथ लगती है, मेघालय के साथ लगती है, त्रिपुरा के साथ भी लगती है। त्रिपुरा आप सभी जानते हैं कि तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है और असम के बारे में आप सभी परिचित हैं कि दो बार ये बांग्लादेश के साथ सीमा बनाता है। बांग्लादेश की वर्तमान में पीएम कौन है? तो शेख हसीना है। और याद होगा आप सभी को क्लास में डिस्कस भी किया है कि पद्मा जो पुल है ये पद्मा नदी पर बनाया गया है। पद्मा नदी किसे कहते हैं? तो जैसे ही गंगा बांग्लादेश में प्रवेश करती है इसे हम पद्मा के नाम से जानते हैं। आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है डॉक्टर प्रभा अत्रे, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। इनका जो नाम है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, डिस्कस करेंगे आगे इनके बारे में। तो देखिए, प्रसिद्ध हिंदुस्तानी गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे को Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने उन्हें पद्म पुरस्कार सॉरी उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया। वर्तमान में महाराष्ट्र के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे। प्रभा अत्रे किराना घराने की एक भारतीय शास्त्रीय गायिका हैं और उन्हें भारत सरकार द्वारा तीनों पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स याद रखेंगे, नाम बहुत महत्वपूर्ण है और ये किस घराने से संबंधित हैं? तो किराना घराने से इनका संबंध है। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार। ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला गायक कौन है? अरुज आफ्ताब। प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया। एबल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस पार्नेल सुलिवन को। 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में प्रतिष्ठित sports star of the year का जो पुरस्कार है ये किसने जीता? नीरज चोपड़ा ने। अगला सवाल है कि समुद्री अर्थव्यवस्था और कनेक्टिविटी केंद्र किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसकी जो स्थापना है वो नई दिल्ली में होगी। कहाँ पर होगी? तो याद रखेंगे नई दिल्ली में इसे स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा मंत्रालय हाल कौन सा मंत्रालय लाल किले में छह दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन कर रहा है? तो फ्रेंड्स ये जो मेगा इवेंट है जो कि छह दिनों तक चलेगा, इसका आयोजन कर रहा है पर्यटन मंत्रालय। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय 26 से 31 जनवरी 2023 तक लाल किले के लॉन्ग में छह दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन कर रहा है। पर्यटन मंत्रालय इस आयोजन का नोडल मंत्रालय है। इससे पहले वर्ष 2016, 17, 18, 19 और 20 में लाल किले में ज्ञान पथ पर्व पर भारत पर्व आयोजित किया गया। इस आयोजन में देखो अपना देश भारत, एक भारत श्रेष्ठ भारत, जी ट्वेंटी और मिशन लाइफ जैसी पहलों की ब्रीडिंग और ब्रांडिंग और प्रचार भी किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि भारत पर्व कहाँ पर मन रहा है, तो लाल किले में। लाल किला कहाँ पर है, तो ये नई दिल्ली में है। आयोजन कौन कर रहा है? केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय। अगला सवाल है कि प्रसार भारती ने हाल ही में किस देश की राष्ट्रीय मीडिया प्राधिकरण के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो मुख्य अतिथि थे मिस्र के प्रेसिडेंट थे और मिस्र के साथ ये समझौता हुआ है। डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में। तो नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मिस्र के प्रेसिडेंट, जिनका नाम है अब्देल फतेह अल सीसी की उपस्थिति में समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। यह एमयू प्रसार भारती द्वारा डीडी इंडिया चैनल की पहुंच का विस्तार करेगा। इस प्रोग्राम की मदद से अर्थव्यवस्था, प्रौद्योगिकी, सामाजिक विकास और समृद्ध सांस्कृतिक विरासत में ध्यान केंद्रित करने वाले कार्यक्रमों को प्रदर्शित किया जाएगा। मिस्र की लोकेशन आप सभी मैप में देख सकते हैं कहाँ पर है। अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है जिसे इंग्लिश में इजिप्ट कहते हैं। मिस्र की राजधानी काहिरा है और नील नदी का वरदान किसे कहते हैं, तो मिस्र को कहा जाता है। मिस्र की मुद्रा को मिस्री पाउंड कहते हैं और यहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है, तो इनका नाम बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। ईजिली आप याद रख लेंगे सीसी करके, ठीक है। तो ये कहाँ के प्रेसिडेंट हैं? मिस्र के। नील नदी का वरदान मिस्र को कहते हैं। नील नदी कहाँ से निकलती है? विक्टोरिया झील से। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विक्टोरिया। आसवान बांध किस नदी पर बना है? नील नदी पर। नील नदी कहाँ पर अपना जल गिराती है, ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की कौन सी फिल्म ऑस्कर 2023 में डॉक्यूमेंट्री शॉर्टलिस्ट सब्जेक्ट कैटेगरी में नॉमिनेट हुई है? तो फ्रेंड्स इस फिल्म का नाम क्या है, तो याद रखेंगे द एलिफेंट व्हिस्पर इसका नाम है। इस फिल्म को नॉमिनेट किया गया है। देखिए ऑस्कर से संबंधित तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। पहला पॉइंट याद रखेंगे कि पंचानवे अकादमी अवार्ड्स में भारतीय documentary film the elephant whisperer documentary shortlist subject में कैटेगरी में नॉमिनेट हुई है। सेकंड पॉइंट याद रखेंगे कि फिल्म आर आर का सुपर हिट सॉन्ग जिसे कहते हैं Naatu Naatu original song category में ऑस्कर 2023 के लिए नॉमिनेट हुआ है। तीसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि भारत की फिल्मों में पंचानवे अकादमी अवार्ड्स में तीन नामांकन प्राप्त हुए हैं, जिसमें से तीसरा है ऑल that weeds, ठीक है। तो ये तीनों ही नाम आपको याद रखने हैं।
क्लास की शुरुआत में जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था इसका सही आंसर होगा अमेरिका। अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है जिसे हम कहते हैं नासा, नासा ही इसका परीक्षण करेगा मंगल ग्रह के अभियानों के लिए और इसकी जो घोषणा है वो नासा ने की है और संभावना है कि 2027 में इसका परीक्षण कर सकता है नासा। कल की क्लास का जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास, इसकी शुरुआत की गई बीएसएफ के द्वारा भारत पाकिस्तान की सीमा पर। खबरों में रहा मोईदम शाही परिवार का कब्रिस्तान किस राज्य में स्थित है? तो ये है असम में। किस देश के उपराष्ट्रपति बदरा अली जॉफ का भारत में निधन हो गया है? तो ये गाम्बिया के उपराष्ट्रपति थे। तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया है फ्रेंड्स? तो ये 25 जनवरी को मनाया गया है। इसकी थीम आप सभी याद कर लेना महत्वपूर्ण है। पहला इंडिया स्टैक डेवलपर सम्मेलन जो है ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। पहली बार 4 फरवरी से 14 फरवरी तक सरस मेला 2023 की मेजबानी कौन करेगा? जम्मू कश्मीर। किस देश के शटलर कुन्नाबुत विटिनसन ने इंडिया ओपन बैडमिंटन में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है? तो ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? थाईलैंड के। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने असाधारण बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिए हैं? तो 11 बच्चों को दिए गए हैं। संघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ फिल्म उत्सव का जो आयोजन है ये होगा मुंबई महाराष्ट्र में। भारतीय नौसेना द्वारा किस महासागर में ट्रोपेक्स नामक समुद्री अभ्यास आयोजित किया जा रहा है? हिंद महासागर में। वर्ष 2022 के लिए सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक सम्मान इंडियन अचीवर्स अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है आर विष्णु प्रसाद। 21 परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 द्वीपों का नामकरण किसने किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। किस राज्य के एस्का पुलिस थाने को नंबर वन पुलिस थाने के रूप में पुरस्कृत किया गया है? तो ये पुलिस थाना आता है उड़ीसा राज्य में। युवा मामले और खेल मंत्रालय ने दिल्ली के बाहर अपनी पहली मिशन ओलंपिक सेल की जो बैठक है ये कहाँ पर आयोजित की? भुवनेश्वर, उड़ीसा। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? देहरादून में। भारत रत्न किसके द्वारा दिया जाता है? प्रेसिडेंट। सनी डेज नामक चर्चित पुस्तक किसकी किसकी है? तो याद रखेंगे सुनील गावस्कर की। भारत की पहली जनगणना कब और किसके द्वारा करवाई गई थी? अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मेयो के द्वारा। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? अरविंद घोष।
भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली किस वर्ष लागू की गई? उन्नीस सौ सत्तावन में। संसार का चीनी का कटोरा कौन सा देश कहलाता है? क्यूबा। वेनेजुला स्थित उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को क्या कहा जाता है? लानोस। विश्व प्रसिद्ध हेमिस गोम्पा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? लद्दाख में। मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ पर हुई? रंगून में। कल के सेशन में जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं एक बार। निकोसिया किस देश की राजधानी है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये साइप्रस की राजधानी है। किस राज्य में मतदान प्रतिशत 90 से अधिक करने के लिए चुनाव आयोग ने मिशन नौ सौ उनतीस लॉन्च किया? त्रिपुरा में। संविधान सभा का जो पहला सत्र था ये कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946। कुमायूं हिमालय निम्नलिखित में से किन नदियों के बीच स्थित है? तो याद रखेंगे सतलज और काली के मध्य में स्थित है। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल है कि भारतीय लागत लेखाकार संस्थान के अध्यक्ष कौन बने हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने लुप्त प्राय पक्षी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बचाव के लिए प्रोजेक्ट टाइगर की तर्ज पर प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड शुरू करने की सलाह दी है? निम्नलिखित में से किस खेल के लिए प्रसिद्ध गोल्डन बॉल अवार्ड दिया जाता है? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, केन बेतवा लिंक नहर किस राष्ट्रीय उद्यान से गुजरती है? तो फ्रेंड्स इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।